हेलो फ्रेंड्स, आपका Ratlami Zayka में welcome है। आज मैं आपके साथ बहुत ही पॉपुलर रेसिपी आलू कोफ्ता रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रीमी क्रीमी रेस्टोरेंट स्टाइल में malai kofta, जो एकदम अंदर से सॉफ्ट है। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगी किस तरह से आप घर में रेस्टोरेंट स्टाइल में malai kofta बना सकते हैं। ये मैंने 8 बॉईल आलू लिए हैं, इसे हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। आप चाहे तो इसे मैश भी कर सकते हैं, लेकिन इसे इस तरीके से ग्रेट करने से बहुत ही अच्छा और इवन टेक्सचर मिलता है। तो नॉर्मली मैं अपने आलू मैश करने के बजाय ग्रेट करती हूँ सभी रेसिपीज़ में, और इससे इनकी बाइंडिंग भी बहुत अच्छी होती है, एकदम एक जैसे बनते हैं। इस तरह से हम सभी आलू ग्रेट कर लेंगे। इसमें पनीर भी डाला जाता है, लेकिन आज मैं आपको घर में एकदम सिंपल तरीके से बनाना बताऊंगी। पनीर अगर आप डालना चाहते हैं तो 150 ग्राम डालें। अब हम इसमें मसाला डालेंगे ताकि कोफ्ते एकदम फीके फीके नहीं लगे। आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 पिंच हल्दी डालेंगे, इससे कोफ्ते का कलर बहुत अच्छा आएगा। फ्रेंड्स, होटल में थोड़े से स्वीट रहते हैं कोफ्ते, तो आप इसमें अगर चाहें तो शक्कर डाल सकते हैं आधा चम्मच, लेकिन मैं थोड़ा सा इसे स्पाइसी बनाऊंगी। आलू को हम अच्छे से मैश करेंगे और इसे हम डो की तरह चिकना करेंगे। आलू बहुत तरह के आते हैं, अलग अलग क्वालिटी में आते हैं, और जो रेस्टोरेंट में कोफ्ते बनते हैं वो चिप्स के आलू के बनते हैं। ये मैंने चिप्स के आलू ही लिए हैं। अगर आपके पास नॉर्मल आलू है, आप वो यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं या फिर मैदा। आपके आलू जब तक ड्राई ना हो तब तक आपको इसमें मैदा और ब्रेड क्रम्स डालना पड़ेगा। और अगर आप मैदा इसमें डाल रहे हैं तो आप जब कोफ्ते बना लें तो उस पर आप मैदे की हल्की सी कोटिंग कर दें। कोटिंग करने से आपके कोफ्ते फटेंगे नहीं। ये मैंने तैयार कर लिया है। अब हम इसके कोफ्ते बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मलाई ली है, फ्रेश मलाई है ये, और इसे मैंने थोड़ी देर फ्रीज़र में रख दिया ताकि थोड़ी सी ये जम जाए और हमें कोफ्ते बनाने में आसानी हो। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, हाथ को चिकना कर लेंगे ताकि आलू इसमें चिपके नहीं। ज़रूरी नहीं है कि आप फ्रेश मलाई लें, आप 2-3 दिन की मलाई भी स्टोर करके ले सकते हैं, लेकिन आप उसे फ्रीज़र में रखें।
तो देखिए ये गोल पेड़ा मैंने बना लिया है। अब हम इसे थोड़ा सा हाथों से इस तरीके से चपटा कर लेंगे और बीच में हम इसके मलाई भरेंगे। मलाई आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी सी ही मलाई डालेंगे हम और इसे इस तरीके से हम पैक कर देंगे। इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, आपको अच्छे से इसे पैक करना है। अगर ये थोड़ा सा भी क्रैक रहा तो ये फट सकता है। आप चाहे तो इस तरीके से आप गोल शेप दे सकते हैं और इसे कैप्सूल की तरह भी आप शेप दे सकते हैं। कोफ्ते आपको बड़े प्यार से बनाना है, क्योंकि आप जल्दी जल्दी में बनाएंगे तो हो सकता है इसमें क्रैक्स रह जाए और जब फ्राई करेंगे तो मलाई ऑयल में बिखर जाएगी। तो देखिए मैंने इस तरीके से थोड़ा सा कैप्सूल का शेप दिया है। अब देखिए मैं आपको एक तरीका और बताती हूँ। इस तरीके से हम इसमें बड़ा छेद कर लेंगे और इसमें हम मलाई डालेंगे। अब देखिए आप आलू को इस तरीके से थोड़ा सा पुश करें पीछे की साइड से और इस तरीके से आप इसे पैक कर दें तो आपकी मलाई बाहर नहीं आएगी और आपके कोफ्ते एकदम परफेक्ट बनेंगे। इसे आपको हल्के हाथ से एकदम इस तरीके से करना है, एक जैसा। आपको प्रेशर बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसका शेप दे देंगे कैप्सूल की तरह। और देखिए ये बहुत अच्छे से बन गया है हमारा kofta. इस तरह से हम सारे कोफ्ते बना लेंगे। कोफ्ते फ्राई करने के लिए मैंने तेल गरम कर लिया, इसमें थोड़ा सा आलू डाला था और वो तुरंत ऊपर आ गया है, तो मतलब तेल गरम हो गया है। अब मैं इसमें कोफ्ते डालूंगी। मैं कोफ्ते इसमें ज़्यादा नहीं डालूंगी, सिर्फ 4 ही डालूंगी। कोफ्ते को आप मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें, स्लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करें। अगर आप स्लो फ्लेम पर करेंगे तो आपके कोफ्ते फट जाएंगे। कोफ्ते में जब तक हल्की सी कोटिंग ना हो तब तक आपको इसमें चम्मच नहीं लगाना है, क्योंकि हमारे कोफ्ते बहुत सॉफ्ट है। अगर आप इसमें चम्मच लगा देंगे तो ये हो सकता है टूट जाए। आप ये ध्यान रखें कि कोफ्ते को हमें 5 मिनट ही फ्राई करना है। इसमें हल्की सी कोटिंग हो गई है, तो अब हम इसे थोड़ा सा पलट देते हैं। कोफ्ते को आप धीरे से पलटें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आप देख सकते हैं कोफ्ते का गोल्डन कलर कितना अच्छा आया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक kofta तोड़ के दिखाती हूँ कि हमारे कोफ्ते कितने सॉफ्ट बने हैं।
इस चम्मच से मैंने 2 चम्मच तेल लिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे। इसमें हम खड़ा मसाला डालेंगे, 4 से 5 लौंग, 1 इंच के करीब दालचीनी, 8 से 10 काली मिर्ची और 3 हरी इलायची। मेरे पास छोटी लहसुन है इसलिए मैंने ज़्यादा ली है, तो 8 से 10 कली लहसुन की डालें। 1 इंच अदरक, 2 से 3 कटी हुई हरी मिर्ची। 2 मिनट फ्राई करेंगे। 2 मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे हम 3 से 4 मिनट भूनेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है, हल्का गुलाबी करना है। अगर आप इसे ज़्यादा डार्क कर देंगे तो आपकी ग्रेवी का कलर भी चेंज हो जाएगा। प्याज थोड़े पक चुके हैं, मैंने इन्हें थोड़ा क्रंची रखा है। अब 3 मीडियम साइज़ के हम इसमें टमाटर डालेंगे और 15 काजू डालेंगे। इसमें काजू डालने से हमारी ग्रेवी रिच बनेगी और गाढ़ी भी। अब हम इसमें आधा कप के करीब पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी सब्जियों को हमें बहुत अच्छे से पकाना है, तो हम इसे ढक देते हैं और 10 से 15 मिनट इसे पका लेंगे। देखिए सभी सब्जियां बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। सभी सब्जियां ठंडी हो गई है। अब हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे और आवश्यकता अनुसार हम इसमें पानी डालेंगे और फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए ये बहुत अच्छा फाइन पेस्ट बन गया है। इसमें मुझे कम से कम आधा गिलास के करीब पानी लगा है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मुझे खड़ा मसाला दिख रहा है, तो कोई बात नहीं, हम इसे छलनी से छान लेते हैं। तो देखिए पेस्ट कितना स्मूथ हो गया है और कितना फाइन हो गया है। एक बार फिर से हम इसमें छोंक लगाएंगे, तो उसके लिए मैं पैन में 2 बड़े चम्मच तेल ले रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म होगा हम इसमें एक तेज पान का पत्ता डालेंगे, 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी, 2 चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। 1 चम्मच शक्कर डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी का, तो आप शक्कर इसमें ज़रूर डालें और इसे मिक्स कर लेंगे हम। 2 मिनट हम मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे। 2 मिनट हो गए हैं, 2 चम्मच इसमें पानी डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें मसाले का पेस्ट डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। 1.5 चम्मच इसमें नमक डालेंगे, आप नमक टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और ग्रेवी को हम 2 मिनट पकने देंगे। अब लास्ट में हम इसमें सिर्फ 1 चुटकी गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम इसमें ऑलरेडी खड़ा मसाला डाल चुके हैं। अब फ्रेंड्स हमें इसे क्रीमी बनाना है, उसके लिए हम यहाँ पर 1 चम्मच मलाई डाल रहे हैं, फ्रेश मलाई। 1 चम्मच ही डालना है, बहुत ज़्यादा आपको इसमें मलाई नहीं डालना है। तो देखिए ये कितनी क्रीमी बनेगी आपकी और एकदम मार्केट जैसी। देखिए कितनी क्रीमी क्रीमी लग रही है और कितनी शाइन आ गई है ग्रेवी में। तो आप इसमें सिर्फ 1 चम्मच ही डालें, बहुत ज़्यादा मलाई नहीं डालें। ये हो गई है हमारी कोफ्ते की ग्रेवी तैयार। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि कुछ लोग क्या कहते हैं, ग्रेवी में पहले से ही कोफ्ते डालकर रख देते हैं। तो आप ये गलती बिल्कुल भी नहीं करें क्योंकि कोफ्ते बहुत सॉफ्ट हैं और आप ग्रेवी में पहले से ही डाल देंगे उसे तो वो बिखर जाएंगे, टूट टूट जाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको किस तरीके से सर्व करना है। जितने मेंबर है उस हिसाब से आप कोफ्ते सर्विंग डिश में रखें। फिर हम इसमें डालेंगे क्रीमी, स्मूथ और गर्मा गर्म ग्रेवी। जब गरम गरम कोफ्ते में आप ऊपर से ग्रेवी डालेंगे तो kofta ग्रेवी को सोख लेगा और जो ग्रेवी का फ्लेवर है वो कोफ्ते में चले जाएगा। इसी रीज़न से मैंने आपको मना करा था ग्रेवी में कोफ्ते डालने का, लेकिन आप कोफ्ते के ऊपर ग्रेवी डाल सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी क्रीम डाल देते हैं और कुछ धनिया की पत्तियों से हम इसे गार्निश कर देंगे।